देखिए, इस वीडियो में मैं आपको आयुर्वेद की एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जिसे आयुर्वेद में सबसे ज्यादा ताकतवर माना गया है और इस मेडिसिन की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसका कोई side effect भी नहीं है। इसके अलावा इस मेडिसिन के बारे में दो बातें और भी कही जाती हैं, जिसमें से पहली बात यह है कि अगर कोई डॉक्टर इस मेडिसिन का सही तरीके से इस्तेमाल करना सीख ले तो फिर वो किसी भी बीमारी को सही कर सकता है। और दूसरी बात जो इस मेडिसिन के बारे में कही जाती है वो ये कि अगर आपकी मां नहीं है तो फिर आप इस मेडिसिन को जरूर खाइए, और ऐसा इसलिए क्योंकि ये मेडिसिन बिल्कुल एक मां की तरह आपकी और आपकी सेहत की देखभाल करती है। और ये मेडिसिन है triphala. और इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि वो इंसान जो रोज triphala खाता है उसे कितने सारे फायदे मिलते हैं। अब सबसे पहले तो आप ये समझिए कि triphala असल में कहते किसे हैं। देखिए, triphala असल में 3 फलों का कॉन्बिनेशन है जो हरड़, बहेड़ा और आंवला को one is to two is to four के ratio में मिलाकर बनाया जाता है। अब इन तीनों चीजों के फायदों को भी समझ लीजिए। देखिए, triphala में सबसे ज्यादा क्वांटिटी आंवला की डलती है और आंवला की सबसे बड़ी खासियत यह होती है कि ये आपके शरीर में टॉक्सिन्स को यानी विषैले तत्वों को इकट्ठा होने ही नहीं देता। दूसरी चीज जो triphala में डाली जाती है वो है हरड़। और देखिए, हरड़ को असल में योगवाही औषधि कहा जाता है और योगवाही औषधि से मतलब यह है कि किसी भी ayurvedic मेडिसिन के साथ अगर हरड़ दी जाए तो वो ayurvedic मेडिसिन बॉडी में पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाती है और अपना पूरा असर दिखाती है। और तीसरी चीज जो triphala में डाली जाती है वो है बहेड़ा। और बहेड़ा की सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये आपके शरीर के तीनों दोषों को यानी वात, पित्त और कफ को बैलेंस कर देता है। यानी अगर ये तीनों दोष बढ़े हुए हैं तो इनको कम कर कर नॉर्मल कर देता है और अगर कम है तो इनको बढ़ाकर नॉर्मल कर देता है। इस चीज को भी समझिए कि पूरे आयुर्वेद में डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए बहेड़ा से बेहतर कुछ भी नहीं है। यानी triphala में जो आंवला है ये आपके शरीर से सभी बुरी चीजों को कम कर देता है और बहेड़ा आपके शरीर में सभी अच्छी चीजों को बढ़ा देता है।
और जो हरड़ है ये आंवले को और बहेड़ा को बॉडी में पूरी तरह से एब्जॉर्ब करवाता है और इनका पूरा असर निकालता है। इस चीज को भी समझिए कि देखिए triphala का मेन इंग्रेडिएंट आंवला होता है, पर जब आंवले को हरड़ और बहेड़ा के साथ मिला दिया जाता है तो आंवले के गुण और प्रभाव कई गुना बढ़ जाते हैं। और यही चीज हरड़ और बहेड़ा के साथ भी होती है, यानी हरड़ और बहेड़ा जब आंवले के साथ लिए जाते हैं तो इन दोनों के गुण और प्रभाव कई गुना बढ़ जाते हैं। यानी अगर आप दिन भर में इतना ही आंवला, इतना ही हरड़ और इतना ही बहेड़ा अलग-अलग समय पर लें तो आपको इतना फायदा नहीं होगा जितना इन तीनों चीजों को साथ में लेने पर होगा। और मेडिकल लैंग्वेज में इस चीज को सिनर्जिज्म कहा जाता है। अब सवाल ये उठता है कि अगर कोई इंसान पहले से ही स्वस्थ है तो फिर उसको triphala लेने की जरूरत ही क्या है। और इस चीज को समझने के लिए आप ayurveda के दो बेसिक प्रिंसिपल्स को समझ लीजिए। और इसमें से पहला प्रिंसिपल ये है कि शरीर में जितनी भी बीमारियां होती हैं उनमें से 90% बीमारियां पेट से शुरू होती हैं और इसीलिए अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हो तो फिर आपको अपना पेट स्वस्थ रखना चाहिए। और क्योंकि triphala डाइजेस्टिव सिस्टम को यानी पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने की सबसे असरदार मेडिसिन है, इसीलिए भले ही चाहे आप स्वस्थ ही क्यों ना हो तो भी आपको triphala जरूर लेना चाहिए। दूसरा प्रिंसिपल यह है कि शरीर की सभी बीमारियां वात, पित्त और कफ के डिसबैलेंस की वजह से होती हैं और क्योंकि हम अपनी लाइफस्टाइल की वजह से और अपने खाने पीने की आदतों की वजह से अपने वात, पित्त और कफ को बैलेंस नहीं रख सकते, और क्योंकि triphala वात, पित्त और कफ को बैलेंस कर देता है, इसीलिए भले ही हम चाहे स्वस्थ ही क्यों ना हो तो भी हमें triphala जरूर लेना चाहिए। अब देखिए triphala के बहुत सारे फायदे होते हैं और इसीलिए इन सभी फायदों को एक एक करके समझ भी लीजिए। सबसे पहली चीज देखिए, अगर ये पूछा जाए कि एक इंसान के डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखने की सबसे बेहतरीन मेडिसिन कौन सी है तो फिर triphala की कोई काट नहीं है। देखिए triphala का सबसे पहला फायदा तो यह है कि triphala एक बहुत ही अच्छा लैक्सेटिव होता है, यानी ये आपकी आंतों के पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन एक तो हो ही नहीं पाता और अगर है भी तो सही हो जाता है। यानी triphala आपके पेट को साफ करता भी है और आपके पेट को साफ रखता भी है।
और इसी वजह से जितनी भी आयुर्वेदिक मेडिसिन होती हैं जो पेट साफ करने के लिए ली जाती हैं या दी जाती हैं, उन सभी में त्रिफला जरूर होता है। पर क्योंकि पेट साफ करने वाली दवाइयों का असली मकसद पेट साफ करना होता है, इसीलिए इन सभी दवाइयों में त्रिफला के साथ-साथ सनाय पत्ती भी डाल दी जाती है। और सनाय पत्ती अगर महीने में एक आध बार ले ली जाए तो बहुत ही अच्छी रहती है, पर अगर रोज ले ली जाए तो ये आपके शरीर के सभी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को खींचकर बाहर निकाल देती है। और इसीलिए अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की, यानी अगर आपको कब्ज की परेशानी रहती है, तो फिर आप त्रिफला लीजिए, पेट साफ करने वाली आयुर्वेदिक दवाइयां मत लीजिए। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज देखिए, त्रिफला जो है ये आपके लिवर और किडनी के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहता है। अब जरा सी इसकी वजह भी समझ लीजिए। देखिए, तला भुना खाने की वजह से, सब्जियों में पेस्टिसाइड्स के होने की वजह से, या कि फिर शराब पीने की वजह से हमारे शरीर में जितने भी टॉक्सिन्स इकट्ठे हो जाते हैं, त्रिफला इन सभी टॉक्सिन्स को मल, मूत्र और स्वेद के जरिए हमारे शरीर से बाहर निकाल देता है। इसके अलावा अगर आप कुछ इस तरह का काम करते हैं जिसकी वजह से आपको दिन भर बैठे ही रहना पड़ता है, या कि फिर जिसकी वजह से आप ज्यादा फिजिकल वर्क नहीं कर पाते, तो आपको त्रिफला जरूर लेना चाहिए। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज आप ये भी समझिए कि जब आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं रहती है तो फिर आपको भूख भी खुलकर लगती है और आप जो भी खाते हैं पूरी तरह से हजम होता है। यानी त्रिफला न केवल आपकी भूख बढ़ा देती है, बल्कि आप जो कुछ भी खाते हैं ये आपकी बॉडी में पूरी तरह से एब्जॉर्ब करवा देती है। और इसीलिए वो लोग जो बॉडी बिल्डिंग करते हैं, यानी वो लोग जो बहुत तेजी के साथ अपना वजन और अपनी ताकत बढ़ाना चाहते हैं, उन्हें त्रिफला जरूर लेना चाहिए। इस चीज को भी समझिए कि त्रिफला में जो हरड़ होती है ये एडिपोज टिश्यूज को, यानी वो टिश्यूज जो फैट्स को स्टोर करते हैं, ये उनको खत्म करती है। और इसीलिए वो लोग जो मस्कुलर बॉडी बनाना चाहते हैं या कि फिर वो लोग जो अपना वजन कम करना चाहते हैं, उन लोगों को त्रिफला जरूर लेना चाहिए। यानी आप कुल मिलाकर इतना समझ लीजिए कि अगर आपको पेट से रिलेटेड कोई भी बीमारी, जैसे पेट दर्द, हाजमे की खराबी, उल्टी या दस्त, पेचिश या मरोड़, गैस या एसिडिटी या पेट में कीड़े हों, तो इन सभी तरह की परेशानियों के लिए आप केवल triphala लेना शुरू कर दीजिए और आपकी पेट से रिलेटेड जितनी भी परेशानियां होंगी वो सही हो जाएंगी और अगर नहीं है तो कभी भी नहीं होंगी। इसके अलावा अगर आपके मुंह में छाले होते रहते हैं या आपके मसूड़ों में सूजन रहती है या दांतों में दर्द रहता है या अगर आपके मसूड़ों से खून आता है तो आप केवल triphala लेना शुरू कर दीजिए और इन सभी परेशानियों को भूल जाइए। पर अगर आपको पायरिया है तो आपको न केवल triphala खाना चाहिए बल्कि triphala के चूर्ण से आपको अपने मसूड़ों की मालिश भी करना चाहिए। ये हो गया डाइजेस्टिव सिस्टम। अब आ जाइए सर्कुलेटरी सिस्टम में। देखिए, triphala आपके खून में यानी आपकी ब्लड स्ट्रीम में जितने भी टॉक्सिन्स हैं उन सभी टॉक्सिन्स को पसीने से या कि फिर पेशाब के रास्ते से बाहर निकाल देता है। और इसका सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि आप एकदम तरोताजा महसूस करते हैं और आपको थकान, आलस या भारीपन महसूस नहीं होता। इस चीज को भी समझिए कि अगर आप थकान, आलस या भारीपन महसूस करते हैं तो फिर आपको triphala शहद के साथ लेना चाहिए और जितना triphala ले रहे हैं उतना ही शहद भी लेना चाहिए। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज देखिए, triphala में जो हरड़ होता है ये आपके ब्लड कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल कर देता है, यानी जो एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल होता है ये उसको आपके शरीर से बाहर निकाल देता है। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि आपको कभी भी हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम नहीं होती है। और इसीलिए अगर आपकी family history high blood pressure की या अगर कहा जाए हार्ट प्रॉब्लम्स की है तो फिर आपको triphala जरूर लेना चाहिए। ये हो गया सर्कुलेटरी सिस्टम। अब आ जाइए रेस्पिरेटरी सिस्टम पर। और देखिए, triphala रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। यानी अगर आपको सूखी खांसी रहती है या कि फिर अगर आपको गीली खांसी भी रहती है तो triphala इन दोनों को सही कर देता है। इसके अलावा अगर आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है तो फिर triphala आपके लिए खास तौर पर फायदेमंद है, क्योंकि triphala में जो आंवला होता है ये पुराने से पुराने कफ को खींचकर बाहर निकाल देता है। ये हो गई दूसरी चीज। तीसरी और सबसे ज्यादा जरूरी चीज, देखिए triphala में जो आंवला होता है ये दुनिया का सबसे बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट होता है। और इसीलिए अगर आप स्मोकिंग करते हैं या कि फिर अगर आप किसी ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर बहुत ही ज्यादा पॉल्यूशन रहता है तो फिर आपको triphala जरूर लेना चाहिए।
अगली चीज और देखिए, triphala लेने से आपकी खूबसूरती भी बढ़ जाती है और ऐसा इसलिए क्योंकि triphala में जो आंवला रहता है ये न केवल आपकी खाल में कसावट लाता है बल्कि ये आपकी खाल में लोच भी पैदा करता है। और न केवल ये, triphala की वजह से आपके नाखून और आपके बाल चमकदार और शानदार हो जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको कील मुहासे होते रहते हैं या अगर आपको फोड़े फुंसी होते रहते हैं या कि फिर अगर आपको किसी भी तरह के स्किन इन्फेक्शंस होते रहते हैं तो आप केवल triphala लेना शुरू कर दीजिए और छह महीने के अंदर अंदर आपकी जितनी भी स्किन की परेशानियां हैं सब की सब जड़ से दूर हो जाएंगी। इस चीज को भी समझिए कि स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए न केवल आपको triphala खाना है बल्कि आपको इसे नीम की पत्तियों के पेस्ट के साथ मिलाकर उस जगह पर लगाना भी है। इसके अलावा अगर बालों की बात की जाए तो triphala बालों की जड़ों को मजबूत करता है, बालों का पतला होना रोकता है, बालों का समय से पहले सफेद होना रोकता है और बालों का झड़ना भी रोकता है और साथ ही साथ बालों की चमक भी बढ़ाता है। और देखिए, इन सभी फायदों के लिए आपको न केवल triphala खाना चाहिए बल्कि अपने बालों पर लगाना भी चाहिए। पर देखिए, इस चीज को भी समझिए कि अगर आपके बाल हेरिडिटी की वजह से झड़ रहे हैं तो आपके बाल झड़ेंगे तो जरूर, पर बहुत देर से झड़ेंगे। इसके अलावा triphala आंखों के लिए भी बहुत फायदेमंद रहता है और आंखों को फायदा पहुंचाने के लिए आपको triphala खाना भी चाहिए और सुबह-सुबह triphala के पानी से अपनी आंखों को धोना भी चाहिए। और इसके लिए आप रात में 10 ग्राम triphala आधा लीटर पानी में रख दीजिए और सुबह-सुबह इस पानी को रुमाल से छानकर उस पानी से अपनी आंखें धो लीजिए और इससे न केवल आपकी आंखों की रोशनी बढ़ती है बल्कि अगर आपकी आंखों में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो तो वो भी सही हो जाता है। अब आ जाइए जेनिटो यूरिनरी सिस्टम पर और देखिए, वो औरतें जिन्हें आमतौर पर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस रहते ही हैं, उन औरतों को triphala जरूर लेना चाहिए। और ऐसा इसलिए क्योंकि triphala सभी तरह के यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस को और इर्रेगुलरिटीज को सही कर देता है। अब देखिए, ये तो हो गए छोटे-मोटे फायदे। अब triphala का असली फायदा भी समझ लीजिए और वो ये है कि triphala आपकी इम्यूनिटी बढ़ा देता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि triphala में न केवल एंटी इन्फ्लेमेटरी बल्कि एंटीवायरल प्रॉपर्टीज भी होती हैं। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि आप बहुत सारी बीमारियों से और बहुत सारी एलर्जी से बचे रहते हैं।
यानी वो लोग जो triphala लेते रहते हैं उन्हें हर बार मौसम बदलने पर जुकाम नहीं होता, और इसके अलावा भी वो लोग जिन्हें साल भर जुकाम बना रहता है या कि फिर जिनकी नाक साल भर बंद रहती है, इस तरह के लोगों को triphala जरूर लेना चाहिए। दूसरी चीज और देखिए, क्योंकि triphala में अच्छी खासी क्वांटिटी में आंवला होता है, इसी वजह से triphala एक बहुत ही अच्छा ब्रेन टॉनिक भी है। यानी अगर आप triphala लेते हैं तो न केवल आपका कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा बल्कि आपकी याददाश्त भी बहुत अच्छी हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपको सही तरह से नींद नहीं आती या अगर आपके सिर में दर्द रहता है या अगर आपको चक्कर आते रहते हैं तो आप केवल triphala लेना शुरू कर दीजिए और थोड़े ही समय में आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तीसरी चीज और देखिए, triphala को असल में सभी रसायनों का राजा कहा जाता है और रसायन असल में उस चीज को कहा जाता है जिसकी वजह से एजिंग प्रोसेस, यानी जिसकी वजह से शरीर बूढ़ा होता है, उस प्रोसेस को धीमा कर देता है। यानी अगर आप triphala लेते रहते हैं तो आप अपनी असली उम्र से कम से कम पांच या दस साल तक छोटे दिखेंगे। अब देखिए, ये तो हो गए triphala के सभी फायदे। अब सवाल ये उठता है कि triphala कितनी क्वांटिटी में लेना चाहिए, और इसका जवाब बहुत ही आसान है। जितनी आपकी उम्र है आपको उतना रत्ती triphala रोज खाना चाहिए। दूसरा सवाल ये उठता है कि triphala कब खाना चाहिए, और देखिए, triphala खाने का सबसे सही समय होता है खाना खाने के 45 मिनट बाद, और इसीलिए जैसे ही आप खाना खा चुके हैं उसके 45 मिनट के बाद आपको triphala हल्के गुनगुने पानी के साथ ले लेना चाहिए। और तीसरा सवाल ये उठता है कि triphala लेना कब से शुरू कर सकते हैं और इसे कितने समय तक खा सकते हैं, और इसका जवाब ये है कि आप चाहे जब से इसको लेना शुरू कर सकते हैं और जब तक आपकी जिंदगी है तब तक आप इसे रोज खा सकते हैं। आखिरी चीज, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये वीडियो आपके दोस्तों को भी देखना चाहिए तो इस वीडियो को फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करिए, और अगर आपको ऐसा नहीं लगता तो इस वीडियो को डिसलाइक कर दीजिए। इसके साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं। आपने मुझे इतना समय दिया, thank you very much.